दोस्तों हमारे यूटूब चेनल आओ देखी में आप सभी का स्वागत है आज हम फिर हाजीर है एक महत्पूर्ण जानकारी लेकर इस पोधे को हमारे देश में करीपत्ता और कहीं कहीं पर मिठानीम के नाम से भी जाना जाता है या कोई मामूली पोधा नहीं है दोस्तों बल दोस्तों के बारे में बताएंगे तो वीडियो को पूरा जरू देखिया दोस्तों यह खुश्मुदार पोधा होता है और दिखने में भी सुन्दार अपनी और आकर्सित करने वाली होती है इसका उप्योग खाद्य बेंजनों में पोस्लक्त तो बरहने और स्वाधे तुम मिलाने में किया जाता है दोस्तों इसके पंचांग का उप्योग सारीरिक ब्याध्यों को दूर करने है तु और आंत्रिक अंगों को निरोग सबल सक्रिया बनाने में किया जाता है आईए बताते हैं इसके पत्तों और फलों के उप्योग और फायदों के बारे में इसके हरे पत्ते एवं सुखे पत्ते का चूर्ण बनाकर भी उप्योग किया जा सकता है हरे पत्ते एवं ताजे पत्ते का प्रती दिन उप्योग करने के लिए इसके पौध्यों को अपने बागीचे और आंगान बारी में जरूर लगाएं इसके पत्तों के उप्योग से त्वचा संबंधी विकारों को दूर किया जा सकता है इसके लिए इसके ताजे चार पांच पत्ते को तोर कर पेश्ट बना लें और उसे अपने गाल चेहरे हाथ पेरों में त्वचा पर त्वचा संबंधी चर्म रोगों को दूर करने के लिए जैसे की जाईयां परना खोड़े फ्रुंसी मस्से दात खाच खुजली रुखापन वाले जगहों पर लेप करें तो बहुंच सीग रही आप इनसे निजात पाएंगे जाईयां पिंपर्स खाच खुजली सभी प्रकार के त्वचासंबंधी रोग जल्द ही ठीक करने में यह बहुत लापकरी होती है कि दौस्तों इसके फुलों के भीसों से निकलने वाले देल को निकाल करके त्वचा पर मसाज मालिस किया जाए तो प्रकार के रोगों के सक्रमत से बचा जा सकता है रोग मुकत हुआ जा सकता है इसके फायदे हैं पेट संबंधी रोगों के लिए इसके चार-पांच हरे वा ताजे पत्ते को दोर कर सुबह खाली पेट में खाएं तो पेट संबंधी रोग जैसे की गैस बना बदहजमी भूख न लगना पेटों में एठान और दर्दका होना समाप्त होने लग पहले रात भर अपने सीर में बालों में लगाएं तो सुबह नहाने के समय धोलें ऐसे करने से आसमय बालों का पकना जर्णा डेंडराप गंजपन दूर होने लगता है और बाल सुन्दर घने काले वह लंबे होने लगते हैं इसके फैदे हैं मदुमेह की बिमारी के लिए इसके 3-4 ताजे पत्ते को सुबह सुबह खाली पेट नित्य चबाते रहने से सुगल लेवल नार्मल होने लगता है नित्य इसके 4-5 ताजे पत्ते का सेवन करते रहने से सरीर की पती रोधक्षमता बनी रहती है जिसके कारण बिविन्ड प्रकार के रोगों का सरीर पर आसानी से हमला नहीं हो सकता है हमारा सरीर सुरक्षित रहता है तो यही सब थी दोस्तो करिपत के मौतपूर फाइदों के बारे में जानकारियां दोस्तों अगा जानकारी पसंद आए तो इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ सेहाज जरूर करें और आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमसे जूने के लिए आओ देखे चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करें